नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi सभी के विकास और सभी के साथ को लेकर चलने वाले व्यक्ति हैं और कहीं ना कहीं अब उनके एफर्ट्स को बाहर देशों में भी रिकॉग्नाइज किया जा रहा है। अब इसी मुद्दे पर खालिस्तानी प्रोपागेंडा को पीछे धकेल सामने आए British Sikh Association ने फिर से देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi की काफी ज्यादा तारीफ की है और साथ ही साथ उन्हें धन्यवाद भी दिया है और अपना समर्थन भी देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi या यूं कहें BJP को दिया है। आपको बता दें कि विदेश में बैठकर भारत विरोधी अभियान चलाने वाले खालिस्तानी को ब्रिटिश सिखों की तरफ से यह मुंह तोड़ जवाब माना जा रहा है, जहां पर उन्होंने खुल के देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi का स्वागत किया है और साथ ही साथ उनके सभी कामों को देखते हुए उनकी सराहना भी की है। आपको बता दें कि वहां के सिखों ने खालिस्तानी एजेंडे को पीछे धकेलते हुए अपना समर्थन प्रधानमंत्री Narendra Modi को दिया है। साउथ हॉल के पार्क एवेन्यू के स्थित गुरुद्वारा जो है वहां पर गुरु सभा में एकत्रित होकर सिख समुदाय के लोगों ने पीएम Modi को आभार दिया है और उनकी प्रशंसा की है। रिपोर्ट्स के अनुसार सिख समुदाय के जो लोग थे, जो नेता आए थे, वो साउथ हॉल में पार्क एवेन्यू में स्थित गुरुद्वारा में गुरु सभा में वो शामिल हुए थे और इस सभा में उन्होंने एक प्रस्ताव को भी पारित किया। इस प्रस्ताव के जरिए उन्होंने पीएम Modi को धन्यवाद देते हुए कहा कि देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi अभी तक के ऐसे प्रधानमंत्री हैं जिन्होंने सिख समुदाय के बारे में इतना सोचा और उनके कल्याण के लिए इतना कुछ किया जो कि अभी तक के किसी भी देश के प्रधानमंत्री ने नहीं किया था, या फिर भारत में अब तक जितने प्रधानमंत्री हुए उन्होंने अभी तक इस तरीके से ना सोचा था, ना ही सिख समुदाय के लिए इतना कुछ वो करते नजर आए थे। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो उनकी सरकार है, यानी जो BJP की सरकार है, उन्होंने सिखों के लिए और उनकी गलतफहमी को दूर करने के लिए काफ़ी कुछ किया है और वो सभी काम अब ब्रिटिश में जो सिख एसोसिएशन है वो रिकॉग्नाइज करता नजर आ रहा है। साथ ही साथ British Sikh Association ने 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस के तौर पर घोषित करने को लेकर भी देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi की खूब सराहना की और बहुत तारीफ करते नजर आए। साथ ही साथ वहां पर जो गुरुद्वारे में गुरु सभा हुई वहां पे भी जो पदाधिकारी थे, जो वहां पर मौजूद लोग थे, उन्होंने उन सभी लोगों को चुनौती दी जो कि भारत और साथ ही साथ देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi के लिए गलत शब्दों का इस्तेमाल करते हैं और लोगों को मिसगाइड करने की कोशिश करते हैं, बरगलाने की कोशिश करते हैं। साथ ही साथ आपको बता दें कि यूएस में जिस तरीके से सिख समुदाय के लोगों ने इसको, जो इस समुदाय के द्वारा ये पारित किया गया ये प्रस्ताव है, इस प्रस्ताव को एक काफी ज्यादा साहसिक कदम बताया जा रहा है, जहां पर यूके की तरफ से लगातार खालिस्तानी संगठन को लेकर वीडियो सामने आता है, खालिस्तानी वीडियो निकलकर सामने आता है, जहां पर यह कहा जाता है कि यूके में खालिस्तानी लोगों को समर्थन किया जाता है, वहां पर खालिस्तानी है जो यहाँ पर जो आ, सरकार को लेकर सरकार विरोधी या देश विरोधी काम होते हैं उसे फंडिंग करते नजर आते हैं। देश के प्रधानमंत्री को जूते दिखाने पे एक लाख डॉलर की बात कहते नजर आते हैं, तो कभी देश के प्रधानमंत्री की सुरक्षा में चूक के लिए खुद को जो है बताते नजर आते हैं कि किस तरीके से उन्होंने इस काम को अंजाम दिया। तो ऐसे में यूके में खालिस्तानी से जो है काफी संबंध जोड़ा जा रहा था और इस वक्त जिस तरीके से British Sikh Association ने अब इसे पारित किया है, जिस तरीके से वो सामने आए हैं, इसे देखते हुए इसे एक साहसिक कदम बताया जा रहा है, जिन्होंने यूके के इमेज और साथ ही साथ खालिस्तानी प्रोपागेंडा को भी पीछे धकेल दिया है और कहीं ना कहीं खालिस्तानियों को पीछे छोड़कर देश का समर्थन करने के लिए वहां के सिख एकजुट नजर आए हैं। साथ ही साथ जिस तरीके से खालिस्तानी भारत विरोधी काम कर रहे थे, ऐसे में British Sikh Association सामने आकर सभी भारत विरोधी चीजों को उन्होंने जो है खारिज कर दिया है और अपने देश को समर्थन दे रहे हैं और साथ ही साथ इसको लेकर जितने कदम हो सकते हैं वो उठाते हुए नजर आए। और इसकी शुरुआत देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi का समर्थन, BJP का समर्थन और उनकी तारीफ और उनके काम गिनवाने के साथ शुरू हुआ। आपको बता दें कि इससे पहले भी British Sikh Association ने देश के प्रधानमंत्री को अब तक का सबसे बेहतरीन प्रधानमंत्री बताया था, जब उनकी सुरक्षा में चूक का मामला निकलकर सामने आया था। जिस तरह Punjab में जहां पर वो एक रैली को संबोधित करने जा रहे थे और उनका काफिला 15 से 20 मिनट तक एक फ्लाईओवर पर रुका रहा, जहां से महज 10 किलोमीटर का डिस्टेंस पे Pakistan का बॉर्डर था। इसे लेकर लगातार बयानबाजी की जा रही थी, इसे लेकर लगातार कहा जा रहा था कि सिख जो है नाराज है, इसीलिए प्रदर्शन कर रहे थे, इसीलिए प्रधानमंत्री का रास्ता रोका था। और उस वक्त जो है एक लेटर कह सकते हैं कि सिख जो British Sikh Association उनकी तरफ से आया था, जिसमें उन्होंने एक एक लाइन करके बताया कि किस तरीके से अभी तक जो है देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi अभी तक के सबसे बेहतरीन प्रधानमंत्री है और किस तरीके से Punjab के लोगों के बारे में वो कितना सोचते हैं और Punjab के लोगों के लिए ही ये काम कर रहे थे और Punjab के लोगों ने डेवलपमेंट के रास्ते में कहीं ना कहीं रोड़ा भरा। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा था देश के प्रधानमंत्री की सुरक्षा में चूक के लिए जो जिम्मेदार है, जो Punjab की सरकार है, उन्हें देश के प्रधानमंत्री से माफी मांगनी चाहिए और इस तरीके की चूक वापस से दोबारा भविष्य में नहीं दोहरानी चाहिए। साथ ही साथ उन्होंने प्रधानमंत्री का उस वक्त भी धन्यवाद किया था कि किस तरीके से प्रधानमंत्री अब सिखों के बारे में इतना कुछ सोच रहे हैं, सिखों के लिए इतना कुछ कर रहे हैं, जबकि एक और सिख जो है प्रधानमंत्री होने के बावजूद उन्होंने भी सिख समुदाय के बारे में इतना नहीं सोचा जितना कि इस वक्त Narendra Modi सोचते नजर आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि Narendra Modi जितना प्यार, जितना सम्मान, जितना आदर Punjab के लोग और सिखों को देते हैं, उतना ही प्यार, सम्मान और आदर Punjab के लोगों को उन्हें भी देना चाहिए। और जो भी असामाजिक तत्व है जो इस तरीके का काम करके Punjab की छवि बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं, उन्हें भी ये बात समझनी चाहिए कि देश के प्रधानमंत्री Punjab से कुछ लेने नहीं आए थे बल्कि Punjab को देने आए थे। साथ ही साथ वहां पर उन्होंने उस लेटर में ये बात भी साफ की थी और कहा था कि देश के प्रधानमंत्री जब आते हैं तो इसे ये कहा जा रहा है कि वो अपनी पार्टी के लिए प्रचार करने आ रहे हैं, तो ये समझने की जरूरत है कि देश के प्रधानमंत्री Punjab पर वोट के लिए आश्रित नहीं है, जबकि Punjab एक सीमा वर्गीय राज्य होने के खातिर जो है प्रधानमंत्री की जितनी भी आप कह सकते हैं योजना हो या फिर उनके फैसले पर निर्भर है। ऐसे में देश के प्रधानमंत्री को किसी भी तरीके से गलत जो है उनके ऊपर टिप्पणी नहीं करनी चाहिए, ना ही उनको लेकर, उनकी जान को लेकर किसी भी तरीके के खतरा को मोल लेना चाहिए। साथ ही साथ उन्हें बताया कि किस तरीके से जो प्रधानमंत्री की रैली को रोक दी गई, जो संबोधित वो करने जा रहे थे Punjab के लोगों को, उसे रोक दिया गया। इससे कितना बड़ा नुकसान हुआ है, क्योंकि उस वक्त प्रधानमंत्री Punjab से कुछ लेने नहीं बल्कि Punjab को बयालीस हजार सात सौ पचास करोड़ की परियोजना देने जा रहे थे। उस वक्त भी उन्होंने कहा था कि Punjab के लोगों को डेवलपमेंट से रोका गया, Punjab के लोगों को विकास से रोका गया, Punjab के लोगों को अच्छी चीज़ों से वंचित रखा गया और इसके लिए जो भी जिम्मेदार है उनके ऊपर कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए, क्योंकि देश के प्रधानमंत्री सिखों के प्रति काफ़ी ज़्यादा प्रेम वाली भावना रखते हैं और यही कारण है कि देश के प्रधानमंत्री लगातार उनके भला करने के लिए, उनके अच्छा करने के लिए, उनके बारे में सोचते हुए परियोजनाओं को लेकर वो Punjab की तरफ आ रहे थे। लेकिन कहीं ना कहीं कुछ लोगों को इससे तकलीफ थी, जिसकी वजह से उन्हें रोक दिया गया। ऐसे में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से अब British Sikh Association जो है वो लगातार अपना समर्थन देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi को करते नजर आ रहे हैं, BJP का समर्थन करते नजर आ रहे हैं और ये कहीं ना कहीं दर्शा रहा है कि आने वाले वक्त में जिस तरीके से Punjab में चुनाव होने वाले हैं और ये कहा जा रहा है कि BJP को तो नहीं पूछा जाएगा, BJP से सिख लोग नाराज़ हैं, BJP जो है उन्होंने कोई भी किसी तरीके का काम नहीं किया है। तो ऐसे में आपको बता दें कि BJP ने काफ़ी ज़्यादा काम किया है और ये काम अब सिर्फ भारत ही नहीं, भारत के बाहर भी इसे लोग यूके में, ब्रिटेन में भी जो है इसे लोग रिकॉग्नाइज कर रहे हैं, इसके बारे में समझ रहे हैं और वहाँ के सिख समुदाय के लोग भी इसकी आप कह सकते हैं कि इम्पोर्टेंस को समझ रहे हैं। और जहाँ से भारत विरोधी एजेंडा चलता है, जहाँ से खालिस्तानी संगठन आए दिन भारत के अंदर तो देश विरोधी जितनी भी गतिविधियाँ हैं उन्हें तूल पर करने की कोशिश करते हैं, उन्हें बढ़ावा देने की कोशिश करते हैं, तो वहीं पर एक बार फिर से देश के प्रधानमंत्री और देश का समर्थन करने के लिए British Sikh Association ने अपना हाथ बढ़ाया है और हमेशा की तरह अपने देश को समर्थन प्रदान कर रहे हैं और इसकी शुरुआत उन्होंने देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi को समर्थन देकर शुरू कर दिया है। यह एक साहसिक कदम बताया जा रहा है क्योंकि उन्होंने आ, कहीं ना कहीं एक बड़ा एक कंसेप्ट जो था, जो बाहर से सिर्फ और सिर्फ देश विरोधी चीज़ें होती है, यूके से खालिस्तानी संगठन ही ऑपरेट करते हैं, यूके के सिख जो है वो खालिस्तानी जो है Pakistan को खालिस्तान बनाने के ऊपर जो है विश्वास रखते हैं, इस मिथ को उन्होंने तोड़ दिया है। कहीं ना कहीं ये बता दिया है कि जिस तरीके से देश में काम किए जा रहे हैं, जिस तरीके से सिखों के बारे में सोचा जा रहा है, जिस तरीके से सिखों के लिए सारे योजनाएं की जा रही है, उन्हें विकास की तरफ ले जाया जा रहा है, जिस तरीके से उनके बारे में उनके गुरुओं को, उनके हर तबके के लोगों को जो है आदर और सम्मान दिया जा रहा है भारत में, और वो भी देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi द्वारा, ये काफ़ी सराहनीय है। और इस बात को लेकर अब देश के प्रधानमंत्री की भी वो काफ़ी ज़्यादा जो है प्रशंसा करते नजर आ रहे हैं, जो साफ तौर पर खालिस्तानी संगठनों के लिए एक मुंह तोड़ जवाब है। ये यूँ कह सकते हैं कि उनके उनके मुंह पर करारा तमाचा है, जहां पर उन्हें ये लगता था कि सिख समुदाय के लोग उनके साथ, और कहीं ना कहीं सिख समुदाय भी यही चाहता है कि Punjab को भारत से अलग करके खालिस्तान बना दिया जाए, तो वहीं पर British Sikh Association ने यह बात साफ कर दी है कि वो देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi के साथ है, वो देश की जनता के साथ है और सबसे बड़ी चीज़ वो भारत के साथ है और भारत से जुड़ी हुई किसी भी जो देश विरोधी गतिविधि है उसका वो समर्थन करते बिल्कुल भी नजर नहीं आएंगे।
तो ऐसे में आपने ये पूरा मामला जाना कि आखिर ये पूरा मामला है क्या, और इस पूरे मामले पर आपकी जो भी राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं।